निदा फाजली साहब ने बड़ी कमाल की बात लिखी है कि सफ़र में धूप तो होगी, जो चल सको तो चलो, सभी है भीड़ में तुम भी निकल सको तो चलो, और किसी के वास्ते राहें कहाँ बदलती है, तुम अपने आप को खुद ही बदल सको तो चलो। नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका एक बार फिर से। संपूर्ण हिंदी साहित्य इतिहास को हम प्रश्नोत्तर रूप में संकलित कर रहे हैं। भाग संख्या है तैंतीस। मैं हूं आपका दोस्त Aadi Ganesh. वीडियो को आपको हमेशा की तरह लाइक कर देना है, सभी मित्रों को शेयर कर देना है। आप सभी के लिए एक सूचना है, जल्द ही हिंदी व्याकरण की टेस्ट सीरीज भी चलेगी। सामान्य विज्ञान जो rpsc first grade है तो फर्स्ट पेपर के लिए विज्ञान, उसकी भी टेस्ट सीरीज चलेगी और मॉडल पेपर भी तैयार हो रहे हैं। संपूर्ण मॉडल पेपर भी आपके जल्द ही शुरू हो जाएंगे। तो हमारी तरफ से पूरी मेहनत की जा रही है आपके लिए। कार्यक्रम तय हो रहा है, योजना बन रही है, सामग्री तैयार हो रही है। तो आप भी थोड़ी सी मेहनत करें, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें चैनल को, ज़्यादा से ज़्यादा साथियों को जोड़ें। कुछ आसान से प्रश्न हैं लेकिन बहुत ही महत्वपूर्ण हैं, कई बार पूछे गए हैं। पहला प्रश्न, छायावाद की समाप्ति किस काव्य से मानी जाती है? तो कामायनी वो काव्य है जिससे छायावाद की समाप्ति मानी जाती है। बात करें अगले प्रश्न की, छायावाद की लघुत्रयी के अंतर्गत कौन-कौन आते हैं? तो महादेव वर्मा, रामकुमार वर्मा और माखनलाल चतुर्वेदी जो है छायावाद की लघुत्रयी के अंतर्गत आते हैं। बात करें तीसरे प्रश्न की, तो प्रसाद की कविता प्रथम प्रभात किन दो संकलन में संकलित है? तो कानन कुसुम और झरना के अंतर्गत। अगला प्रश्न है, प्रसाद ने ब्रज भाषा में कविताएं किस नाम से लिखी है? तो ब्रज के अंदर प्रसाद ने कलाधर नाम से कविताएं रची है। पांचवा प्रश्न, सर्वप्रथम छायावाद शब्द का प्रयोग किसने किया था? तो मुकुटधर पांडे ने ही सर्वप्रथम छायावाद शब्द का प्रयोग किया था। बात करें अगले प्रश्न की कि छायावादी साहित्य में सर्वाधिक विरोध झेलने वाले या सर्वाधिक विरोध का सामना करने वाले कवि कौन है या किसने किया है? तो वो कौन है? निराला। इन्होंने इन्होंने ही छायावादी साहित्य के अंदर सर्वाधिक विरोध है जो झेला है। बात करें अगले प्रश्न की, पंत और बच्चन द्वारा रचित सम्मिलित रचना का नाम क्या है? खादी के फूल। खादी के फूल जो रचना है वो पंत और बच्चन द्वारा सम्मिलित रूप से रची गई है। अगला प्रश्न, कामायनी में मनु, श्रद्धा व ईड़ा किसके प्रतीक है? मन, हृदय और बुद्धि क्रमशः ये तीनों के प्रतीक हैं।
बात करते हैं अगले प्रश्न की। निराला की कविता जूही की कली को किस संपादक ने छापने से इनकार किया था? महावीर प्रसाद द्विवेदी ने इन्होंने इनकार कर दिया था। और किस वजह से, क्या कारण बताया नहीं छापने का, वो आप कमेंट करके बताइएगा। अगला प्रश्न, छायावादी कवियों में महाप्राण किस कवि के नाम के साथ प्रयुक्त किया गया है? निराला के साथ, इनको महाप्राण भी कहा जाता है। अगला प्रश्न, अनामिका, परिमल, गीतिका, तुलसीदास किसकी रचनाएं हैं? निराला जी की। किसकी रचनाएं हैं? निराला जी की। अगला प्रश्न, महादेवी वर्मा मुख्यतः किस भाव की कवयित्री थी? वेदना की। अगला प्रश्न देखिए, निराला की राम की शक्ति पूजा कविता का आधार ग्रंथ है। तो कृतिवास रामायण आधार ग्रंथ है निराला की राम की शक्ति पूजा कविता का। बात करें अगले प्रश्न की, निराला को निराला उपनाम किस पत्रिका में रहते हुए उसके संपादक ने दिया था? मतवाला। आगे बात करते हैं पंद्रह नंबर, छायावादी कवियों में शुद्ध रहस्यवादी कवि है महादेवी वर्मा जो है शुद्ध रहस्यवादी कवि है। अगला प्रश्न, सुमित्रानंदन पंत को सोवियत लैंड पुरस्कार किस रचना पर मिला था? लोकायतन पर मिला था इनको सोवियत लैंड पुरस्कार, कई बार पूछा गया है। बात करें अगले प्रश्न की, छायावाद की किस रचना में लाक्षणिक साहस पंत जी ने दिखाया है? तो पल्लव के अंदर इन्होंने लाक्षणिक साहस जो दिखाया है। अगला प्रश्न, निराला की व्यक्तिपरक रचना कौन सी है? सरोज स्मृति जो इनकी रचना है वो व्यक्तिपरक रचना है। बात करें उन्नीस नंबर, मैं नीर भरी दुख की बदली किसकी प्रतिनिधि पंक्तियां हैं? महादेवी वर्मा की। बीती विभावरी कविता किसकी है? कि इसके रचनाकार कौन है? बीती विभावरी के जयशंकर प्रसाद। प्रश्न आपको आसान लग सकते हैं लेकिन बहुत ही महत्वपूर्ण है, कई बार पूछे गए, आगे भी पूछे जा सकते हैं, याद होने बहुत ज़रूरी है। पंत की पहली कविता कौन सी है? गिरजे का घंटा है जो पंत की पहली कविता रही है। बाईस नंबर, निराला की दार्शनिक कृति कौन सी है? अणिमा जो कृति है निराला की वो एक दार्शनिक कृति है। महादेवी वर्मा का दार्शनिक मत क्या है? सर्वात्मवाद।
अगले प्रश्न, सुमित्रानंदन पंत किस भारतीय दर्शन से प्रभावित थे? अरविंद दर्शन से। ध्यान रखिएगा, सुमित्रानंदन पंत है जो अरविंद दर्शन से प्रभावित रहे। हाला शब्द को बच्चन ने किसके प्रतीक रूप में प्रयुक्त किया है? तो हाला शब्द को बच्चन जी ने व्यवस्था विरोध के प्रतीक के रूप में प्रयोग किया है। तो शुक्रिया दोस्तों, ये थे कुछ विशेष प्रश्न। अच्छे लगे हो तो लाइक कर दें, शेयर कर दें। पहली बार ये वीडियो देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, घंटे के निशान को दबा लें, ताकि जब भी हम नए वीडियो डालें उनकी भी सूचना आपको मिलती रहे। जय हिंद।